आज के इस भाग में हम लेकर आए हैं सिंग राशी वालो का सापताहिक राशी पल यानि 17 जून से 23 जून तका समय सिंग राशी वालो के लिए क्या सजाने वाला है? आए जानते इस भाग में नमस्कार दोस्तों, मैं ये इस पल जिम्रों का और आप देख रहे हैं इफेक्टिक आसलोजी है स्वास्ते की द्रिष्टी से इस सप्ता पेट की समस्या के साथ साथ स्किन की प्रॉब्लम भी रह सकती है इसलिए थुड़ी सावधानी रखने की आवशक्ता है धन की बात करें तो इस सप्ता धन की द्रिष्टी से सूरे, भुद्ध और शुक्र, तीनों ग्रहों का एक साथ बैठना आपको लाब के साथ साथ खर्च भिकर आएगा इस सप्ता सरकार या मातापिता की तरफ से आपको लाब हो सकता है इस सप्ता आपको एक्स्ट्रा इंकम से भी लाब होता नजर आ रहा है इस सप्ता आप कुछ ऐसा काम करेंगे जिससे आपकी आये में व्रिद्धी होगी या रुका हुआ धन प्राप्त हो सकता है खर्चे की बात करें तो अचानक कोई उपकरण या कोई सामान खराब होने की वज़े से धन कर्च होगा अब बात करते हैं करियर की करियर की बात करें तो इस सप्ता शुब योग बन रहा है जिस कारण कारेशेत्र में आपको पदउन्ती के आफसर मिलेंगे कारेशेत्र में इस सप्ता दियागा कोई भी कारे आपके लाब के द्वार खोलेगा इसलिए कारेशेत्र में दिये जा रहा है सभी कारेओ को सुविकार कर लेने में ही आपका लाब है दामपत्य जीवन के लिए ये सप्ता सामाने रहेगा इस अपता आप दोनों अपने-अपने कार्यों में व्यासत रहेंगे भागे की बात करें तो इस अपता कोई भी अगर आप महतवपूंड कारे करना चाहते हैं तो सोमवार और मंगलवार का दिन शुब रहेगा अब बात करते हैं इस अपता के उपाए की मगर उससे पहले अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्स्ट्राइब करें ताकि अगली वीडियो आपको समय पर मिलती रहे इस सब्स्टा के उपाए में आपको रोजाना तांबे के लोटे में भगवान सूर्य को जल चड़ाना है साथी हनुमान चालिसा का पाट करना आप के लिलाबधाई सिद्ध होगा दोस्तों आप हमारे चैनल पर मासिक और सापताहिक राशिफल विस्तार से भी जान सकते हैं इसके साथ साथ आप हमारे चैनल पर वास्तू उपाए और होने वाले त्योहरों के बारे में विस्त्रिक जानकारी भी जान सकते हैं उमीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगली वीडियो में जल्द हजीर होंगे, तब तक के लिए ओम नाज़ागे।